फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए ऐसी मिठाई की रेसिपी लेकर आई हूँ जिसे आप तुरंत बना सकते हैं और जब भी आपका मीठा खाने का मन करे आप 10 मिनट में इसे बना सकते हैं। इसे बनाना बहुत आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होगी। और इसके लिए ना तो हमें गैस की जलाने की ज़रूरत है, ना ही हमें इसके लिए दूध की ज़रूरत है और ना ही मावे की। तो बहुत कम इंग्रेडिएंट्स में बनकर तैयार हो जाएगी। और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक जार लिया है, छोटा वाला, तो आप बड़ा वाला भी ले सकते हैं, लेकिन इसमें जो है काफ़ी अच्छे से पिस जाता है। तो सबसे पहले हम पीसेंगे यहाँ पर चीनी। तो आधा कप से कम मैंने चीनी ली, अगर आप मीठा अच्छा खाते हैं तो ज़्यादा ले सकते हैं। और इसमें अब मैं डाल रही हूँ फ्लेवर के लिए इलायची। अगर आपको इलायची का टेस्ट पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो इसके छिलके मैंने उतार दिए हैं क्योंकि मैं इसको पीसने के बाद छानने वाली नहीं हूँ। अगर आपको छानना है तो आप इसे छिलके के समेत पीस लीजिए। तो इसका मैंने बिल्कुल बारीक पाउडर तैयार किया है। मतलब मैंने जैसे जो मिक्सी को हम तीन या चार पर चलाते हैं ना, तो उस तक इसे हमें पीसना है, तो बिल्कुल बारीक पाउडर तैयार हो जाएगा। तो मैं इसे छान नहीं रही हूँ और अब हम इसे एक बॉल में ट्रांसफ़र कर देंगे। बिल्कुल बिल्कुल बारीक पिस चुकी है ये। तो अगर आपकी मिक्सी में अच्छे से नहीं पिसे तो आप इसे छान कर यूज़ कीजिएगा, क्योंकि मोटे दाने नहीं आने चाहिए, मतलब सूजी जैसा टेक्सचर चलेगा। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये मलाई जो रहती है, जो दूध के ऊपर आती है, तो आप एक या दो दिन की जो फ्रेश मलाई उसे यूज़ करना, नहीं तो आप जो फ्रीज़र में मलाई को रख दीजिए तो वो फ्रेश ही रहती है, तीन चार दिन की भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जहाँ तक है फ्रेश मलाई यूज़ कीजिए। इसे अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। तो मैंने यहाँ दो टेबल स्पून ऐड की है मलाई। तो एक तरह से हमें इसे मिक्स करके क्रीमी सा टेक्सचर बनाने देना है ताकि ये चीनी और मलाई अच्छे से मिल जाए। तो इससे मलाई से हमारी जो बर्फ़ी है वो बहुत ही टेस्टी बनेगी। अब मैं इसमें पीस रही हूँ वन फोर्थ कप काजू और बादाम, बराबर मात्रा में मैंने लिए हैं। तो जो काजू बादाम है, अगर आप इसको रात को फ्रीज़र में रख देंगे ओवरनाइट तो ये बहुत ही बारीक पिसेगा, इसमें बिल्कुल भी मोटे कण नहीं आएंगे, इसे भी छानने की ज़रूरत नहीं होगी। इसे भी हम बॉल में डाल देंगे। तो अगर आप ये काजू बादाम यानी ड्राई फ्रूट्स यूज़ नहीं करना चाहते तो मैं आपको आगे बताती हूँ कि इसके लिए हम क्या यूज़ कर सकते हैं। और इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ one fourth cup milk powder. तो जो ये छोटे पैकेट मिलते हैं आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं, डेयरी वाइटनर भी आप इसके लिए यूज़ कर सकते हैं। तो इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए अब लग रहा है ना मुझे इसको बिल्कुल भी छानने की जरूरत नहीं पड़ी, इससे बहुत ही अच्छा टेक्सचर आता है और खाना में भी बहुत टेस्टी बनती है ये मिठाई। अब हम इसमें डालेंगे मुरमुरे। जी हाँ, ये मुरमुरे आपने भेल वगैरह में ज़रूर खाए होंगे। तो इन्हीं मुरमुरे से आज हम अपनी रेसिपी बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पर दो कप मुरमुरे लिए हैं। तो पहले मैं एक कप को पीस लेती हूँ। तो देखिए बिल्कुल बारीक पिस चुकी है ये, इसे भी हम बोल में डाल देंगे। बस आप ये ध्यान रखें कि थोड़े से ज़्यादा अगर मोटे मुरमुरे रह गए तो फिर बर्फ़ी में अच्छा टेक्सचर नहीं आएगा, तो उसके लिए आप इसे छान भी सकते हैं।
तो हम इसमें पूरा ट्रांसफ़र कर देंगे ये। और इसके बाद जो दूसरा कप भी है वो भी हम इसमें पीस लेंगे। और ये मिठाई खाने में इतना टेस्टी लगेगी कि कोई बता नहीं सकता कि ये आपने मुरमुरे से बनाई होगी। और बिल्कुल मावे का टेस्ट देगी ये। आप एक बार बना के इसे ज़रूर से ट्राई करना दोस्तों। तो दीजिए, इसे भी मैंने पीस लिया है और बहुत ही अच्छा और बारीक पिसा है ये। तो आप पहले एक पर पीसिए, फिर इस पर तीन या चार जो भी आपकी मिक्सी में है उस हिसाब से पीसेंगे तो बिल्कुल ही बारीक पिस जाएगी। अब इसे भी हम बॉल में डाल देंगे और अच्छे से हम इसे मिक्स करेंगे। अब हम इसे हाथों की सहायता से मिक्स करेंगे और हमें एक तरह से पूरा टाइट नहीं बनाना है, इसे सेमी टाइट रखना है, मतलब ज़्यादा लूज़ भी नहीं रखना है और टाइट भी नहीं करना है। तो जो भी मैंने इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए है, जितनी भी क्वांटिटी, वो उसके लिए काफ़ी सफिशेंट है। अगर आपको ऐसा लगता है कि ये काफ़ी लूज़ है तो आप इसमें कोकोनट पाउडर भी मिला सकते हैं, डेसिकेटेड कोकोनट जो आता है वो भी मिला सकते हैं। और अगर आप बादाम और काजू यूज़ नहीं करना चाहते तो आप आधा कप के करीब डेसिकेटेड कोकोनट मिला दीजिए। लेकिन क्या होता है कि उससे फिर मावे का टेस्ट नहीं आएगा, थोड़ा सा कोकोनट का फ्लेवर भी उसमें आएगा। लेकिन अगर आप कोकोनट पाउडर नहीं मिलाते हैं तो बिल्कुल ये जो बर्फ़ी है मावे के टेस्ट की लगेगी और जो इसमें मिल्क पाउडर है उससे बहुत ही रिच टेस्ट आता है, तो सब चीज़ों से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो लीजिए, मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। बस ये बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है बर्फ़ी के लिए। आप चाहे तो इसकी बर्फ़ी बना सकते हैं या पेड़े, जो भी आपका मन करे वो कर सकते हैं। अब हम इसे जमाएंगे। तो यहाँ पर मैंने ये डब्बा लिया है, आप प्लेट में भी इसे जमा सकते हैं। तो जिस भी चीज़ में आपको जमाना है उसमें थोड़ा सा उसे ऑयल या घी से ग्रीस कर दीजिए। तो मैं यहाँ घी पर लग, घी लगा रही हूँ, थोड़ा चारों तरफ हम लगा देंगे ताकि निकालने में आसानी रहेगी। आप बटर पे भी पेपर भी लगा सकते हैं, लेकिन ऐसे भी ये बर्फ़ी आसानी से निकल आएगी। तो पहले मैं इसमें थोड़ा सा पिस्ता वगैरह से गार्निश कर रही हूँ, ताकि क्या होता है कि जब हम बर्फ़ी को सेट करेंगे ना तो उसमें आसानी से वो फिक्स हो जाएंगे। यानी कि आप इसमें बाद में भी ला सकते हैं और इसके बिना भी आप बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगेगी। गार्निशिंग टोटली ऑप्शनल है। तो देख सकते हैं आप इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है। और अब हम इसे जिस भी आपको शेप का चाहिए, जैसे भी मतलब जितनी भी मोटाई चाहिए उस हिसाब से आप इसे जमा सकते हैं। स्पैचुला की मदद से हम इसे टैप कर देंगे और अब हम इसे रेस्ट करने देते हैं आधा घंटा के लिए। आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं। तो देखिए मैंने इसे, मैंने तो फ्रिज में रख दिया था इसे, अब मैंने निकाल लिया है। सबसे पहले हम इसकी साइड हटाएंगे ताकि बर्फ़ी आसानी से निकल जाए। और अब हम इसे उल्टा करके निकाल लेंगे। देखिए कितने आसानी से निकल गई ना। तो इसीलिए मैंने पहले लगाए थे पिस्ता ताकि ये अच्छे से फिक्स हो जाए इसमें। तो अब हम इसे कट करेंगे।
तो किसी भी शेप में आप कट कर सकते हैं, चाहे तो आप इसे पेड़े की शेप दे सकते हैं या छोटी बर्फ़ी या बड़ी, जैसे भी आपका मन करे। तो देख, काटने से आपको पता चल रहा होगा कि कितनी सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने वाली बनी है। तो आपका टेक्सचर दिखा दूँ मैं, देखिए कितना अच्छी बनी है ये बर्फ़ी, लग रही है ना कितनी यमी। तो बस आप फटाफट बना डालिए, आपके इसको बनाने का सारे इंग्रेडिएंट्स आपके घर में मौजूद ही होंगे। और खाने में तो इतनी टेस्टी है, आप मेरा यकीन मानिए कि बहुत ही ज़्यादा टेस्ट लगी। जो भी आपकी बर्फ़ी खाएगा ये तारीफ़ के पुल बांध देगा। तो जल्दी से बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपकी कैसी बनी। लग रही है ना कितनी बड़ी, देखिए कोई कह ही नहीं सकेगा कि आपने ये मुरमुरे से बनाई है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो जल्दी से एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ये वीडियो आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली सर्कल में ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी इस मज़ेदार रेसिपी के बारे में पता चल जाए। तो फेस्टिवल्स आ रहे हैं तो देर किस बात की, जल्दी से इसे बना डालिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी मज़ेदार रेसिपी के साथ।